हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज मैं आपसे कुछ ऐसे plants के नेम शेयर करने जा रही हूँ जो बिना धूप के शेडी एरिया में जैसे balcony और पोर्च में भी अच्छे चल सके। तो अगर आपके यहाँ एक से दो घंटे की धूप आती है या धूप नहीं भी आती है तो ये plants आप ग्रो कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस लिस्ट का पहला प्लांट है फिलोडेंड्रॉन। मेरा जो ये प्लांट है ये फिलोडेंड्रॉन सिलोन है और फिलोडेंड्रॉन में बहुत सारी वैरायटीज़ आती है। आप इसकी कोई भी वैरायटी ऐड कर सकते हैं। इस वैरायटी के देखिए इसकी लीव्स कितनी सुंदर है, कुछ गोल्डन कलर की, ग्रीन कलर की। तो देखिए इसमें भी ऐसे बेबी प्लांट निकलते हैं, इसको निकाल के आप एक नया प्लांट बना सकते हैं। और ये प्लांट मेरा मेरे पोर्च एरिया में रखा हुआ है जहाँ पे इसे बिल्कुल भी धूप नहीं मिलती है और ये यहाँ पे बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है। नेक्स्ट प्लांट ये देखिए लिपस्टिक एग्लोनिमा है। इसकी लीव्स देखिए कितनी सुंदर लगती है। तो इसकी जो लीव्स हैं ये इसके नेम को जस्टिफाई करती हैं जो कि लिपस्टिक एग्लोनिमा कहते हैं। और देखिए इसमें भी फ्लावरिंग होती है। तो आप देख सकते हैं ये जो दो वाइट कलर के दिख रहे हैं ये इसके फ्लावर्स हैं। और ये भी प्लांट बिना धूप के देखिए बहुत ही अच्छा चल रहा है, इसे भी बिल्कुल भी धूप नहीं मिल रही है। और देखिए ये plants भी बेबी पप्स निकालते हैं। तो ये जब बड़े हो जाएंगे तो आप इसको सेपरेट करके नया प्लांट बना सकते हैं। इसके अलावा इसकी कटिंग भी बहुत ही ईजीली लग जाती है, तो इससे आप बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। तो नेक्स्ट पे ये एग्लोनिमा की ही एक वैरायटी है। ये शायद एग्लोनिमा पिंक डालमेशियन है, मैं बहुत श्योर नहीं हूँ। एग्लोनिमा में बहुत सारी वैरायटीज़ आती है और सबके लीव्स कुछ सिमिलर कुछ अलग से दिखते हैं, लेकिन सारे ही बहुत सुंदर रहते हैं। तो आप इसकी कोई भी वैरायटी इसकी भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए इसमें भी फ्लावरिंग होती है पीस लिली के जैसा, उतना बड़ा फ्लावर तो नहीं लेकिन छोटा सा फ्लावर निकलता है। देखिए नेक्स्ट प्लांट है सिंगोनियम का। ये है पिंक ग्रीन सिंगोनियम, बहुत ही सुंदर इसके भी देखिए लीव्स दिखते हैं, कुछ पिंक कलर के कुछ ग्रीन कलर के रहते हैं। और इसमें भी नीचे से अपने आप ही बहुत सारे plants निकल के मल्टीप्लाई होते रहते हैं और ये बहुत घना खुद से ही हो जाता है, कुछ अलग से इनको लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये प्लांट भी देखिए बिना सनलाइट के बहुत ही अच्छे ग्रो कर रहे हैं। तो देखिए नेक्स्ट प्लांट है डेफेनबेकिया का। ये भी विदाउट सनलाइट बहुत ही अच्छे ग्रो करते हैं। इसके लीव्स बहुत ही बड़े-बड़े और सुंदर होते हैं। तो मैंने ये प्लांट जब लिया था तो इसमें एक स्टेम थे और उसमें दो चार लीव्स आते थे, तो मैंने इसको ऊपर से कट कर दिया और देखिए अब इसमें दो ब्रांचेज आ गई हैं और अब ये प्लांट बहुत घना सा सुंदर लग रहा है। तो इसके जो लीव्स होते हैं इसे आपको बच्चे और कोई अगर पेट रखा है तो उसे थोड़ा दूर रखना होता है, इसके लीव्स पॉइजनस होते हैं। ये प्लांट कटिंग से प्रोपोगेट हो जाते हैं और इसके अलावा देखिए नीचे में इनके ऐसे बेबी प्लांट भी निकलते हैं। तो ये भी प्लांट धीरे-धीरे बड़े हो जाएंगे तो आप इनको सेपरेट करके न्यू प्लांट बना सकते हैं। इन plants की ग्रोथ थोड़ी स्लो होती है in comparison to flowering plants.
तो नेक्स्ट देखिए, ये मेरा फेवरेट प्लांट है। ये मॉन्स्टेरा की एक वैरायटी है, ब्रोकन हार्ट। इसकी लीव्स देखिए कितनी सुंदर लगती हैं, हल्की कटी कटी सी होती है बीच से। मॉन्स्टेरा की भी बहुत सारी वैरायटीज़ आती है, उसमें से एक ये है ब्रोकन हार्ट। देखिए, इस प्लांट को प्रोपोगेट करना भी बहुत इजी होता है। इसमें एरियल रूट्स इस तरह से आती हैं, जैसे मनी प्लांट में नोड होते हैं और इसमें ढेर सारी रूट्स होती है, वैसी ही इस प्लांट में भी होती है। और इसे आप पानी या सॉइल किसी में भी ग्रो कर सकते हैं। तो इसके प्रोपोगेशन का भी वीडियो मैं आपसे अपने चैनल पे शेयर करूँगी। तो देखिए, नेक्स्ट प्लांट है स्प्रामेरी। अगर आपको अपने गार्डन में पूरे साल अगर ग्रीनरी चाहिए तो आप इस प्लांट को अपने balcony या पोर्च में ज़रूर ऐड करें। इसे कोई धूप की ज़रूरत नहीं होती है और बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। तो इसमें अगर पानी कम भी हो तो ये प्लांट कभी मुरझाते नहीं है, ये ऐसे ही रहते हैं। फिर देखिए, नेक्स्ट प्लांट है ये स्पाइडर प्लांट। तो ये प्लांट आपका दो से तीन घंटों की धूप झेल सकता है और शेड में भी ये बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। और इसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं, इस तरह से पॉट में भी लगा सकते हैं। मैंने इसके बुद्धा पॉट में लगाया है, तो देखिए ये बहुत ही सुंदर लग रही है। और इस प्लांट का भी प्रोपोगेशन बहुत ही ईजी होता है। इसमें न्यू plants आते रहते हैं हैंगिंग में, तो उसे आप काट के लगा दीजिए, न्यू प्लांट बन जाएंगे। तो देखिए, फिर ये नेक्स्ट प्लांट है पेपरोमिया, इसे बेबी रबर प्लांट भी बोलते हैं। और ये भी एक Shade loving plant है और इसके भी लीव्स बहुत ही सुंदर और शाइनी होती है, बहुत ही मोटी होती है इनकी लीव्स। फिर देखिए, ये नेक्स्ट प्लांट है जेड। जेड को वैसे दो से तीन घंटे की सनलाइट मिल जाए तो ये बहुत ही अच्छा ग्रो करता है, लेकिन ये शेड में भी ये प्लांट आपका ग्रो हो जाएगा, लेकिन ग्रोथ इसकी शेड में थोड़ी स्लो होती है और सनलाइट मिलने पे ये बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। और देखिए, मेरे आज के लिस्ट का लास्ट प्लांट है ये एग्लोनिमा स्नो वाइट। तो ये भी कटिंग मुझे किसी से मिला हुआ था। तो देखिए, इसमें एक से दो लीव्स आ रहे थे, तो मैंने इसे ऊपर से कट करके उसकी भी कटिंग अलग साइड में लगा दी। और नीचे ये देखिए बेबी प्लांट निकला हुआ है जिसमें आपको दो लीव्स दिख रही है। और अगर दोनों कटिंग ग्रो कर जाएंगी तो उनसे भी और स्टेम्स निकल जाएंगे, तो ये बहुत ही घना हो जाएगा और इस गमले को भर देगा। इन सारे plants में जो कॉमन चीज़ है वो है कि हमें पानी का बहुत ख़ास ध्यान रखना होगा, कि एकदम कंट्रोल्ड वाटरिंग दे रही है, कभी भी इसे ओवर वाटरिंग नहीं करना है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you.